तो दोस्तों, बस अभी अभी आ ही रही हूँ, उसको दिखाने के लिए गई थी डॉक्टर के पास। बस आई हूँ। सोनू अंदर आ जाओ बेटा। डॉक्टर ने ये मशीन दिया है निमुलाइजेशन का। बोला था उन्होंने कि ना आपको सुबह शाम सुबह शाम तीन दिन तक आना पड़ेगा। लेकिन मैंने बोला मेरा जो दूसरा बच्चा है उसे लेकर अगर ठंड में आऊँगी तो फिर परेशानी भी है। और एक्चुअली फिर जयपुर में पच्चीस तारीख को वो है, चुनाव है तो चुनाव की वजह से क्या पता वैन वगैरह, ऑटो वगैरह बंद रहे। तो इस वजह से फिर मैंने बोला, सर, कैसे क्या करें? तो फिर उनको है ना मेरी प्रॉब्लम पता है। मेरी प्रॉब्लम मतलब मेरी पति जो छोड़ के गए हैं ना तो एक दिन किसी बातों ही बातों में मेरी हालत भी ऐसी थी तो मैंने उनको बताया। तो फिर डॉक्टर ने बोला, आप ये ले जाओ और घर पे करा लेना बच्चे का निमोलाइजेशन, आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने कहा, ठीक है। तो फिर लेके आई हूँ और बच्चों के उन्होंने मेडिसिन वगैरह जो दी है, वो लेके आई हूँ। अब उन्होंने तीन दिन का दवाई दी है। सुनो, उधर से मत जाओ बेटा, कुछ सामान रखा हुआ है, इधर से आओ। तीन दिन का दवाई दिए अब देखते हैं तीन दिन का दवाई में मतलब बच्चा अगर सही होगा तब भी दिखाना है और अगर नहीं सही होगा तभी उनको दिखाना ही है। तो भगवान करे सही हो जाए, दोबारा ज़रूरत ना पड़े। ये है दवाई और ये दवाई है, ये तो ये पर्ची हो गया। ये निमुलाइजेशन वाला दवाई जो है ना, वो मास्क के अंदर डाल कर करते हैं ना, वो वाला दवाई है। तो इसमें ये इस तरह की शीशी होंगे छः ये क्या है, सुबह शाम सुबह शाम करने की है तो इसमें छः वो होंगे निमुलाइजेशन वाला दवाई है ये। तो मैंने बोला इसे ना अलग ही डलवा दो, नहीं तो है ना लूज मोशन की जो दवाई होता है ना, वो भी ऐसा ही होता है। तो अलग डलवाने से मेरे को थोड़ा सा याद रह जाएगा, तो इसलिए मैंने इसे अलग डला है और इसे अलग ही रखूँगी, क्योंकि भूल जाने का है ना, अब तो दिमाग थोड़ा ऐसा ही हो जाता है बच्चों की वजह से। और मेरा बेटा ऐसे ही हमेशा बीमार ही रहता है। और ये है मशीन, मेरे पास मास्क पहले की रखी हुई है, जब सोनू अभी दो चार दिन पहले बीमार हुआ था ना, तो ये उसी टाइम का मास्क वगैरह रखा हुआ है, तो उसी से काम चल जाएगा। और ये है सोनू के अभी का दवाई दी है, ये चार शीशी दी है जो भी है। और एक तो ये ड्रॉप दी है नाक वाली, क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा मतलब जुकाम है इस वजह से। और ये तीन चार दवाइयाँ दी है। बस अभी भी आई हूँ और छोटू को छोड़ के गई थी आज मैं, बस लेके गई थी सोनू को ही, जिसमें साढ़े ग्यारह बजे निकली थी। देखिए अभी एक डेढ़ बज गया, फिर भी आज थोड़ा भीड़ कम था, इस वजह से जल्दी आ गई। बस अब करूँगी घर का काम। सबसे पहले तो बच्चों को दवाई वगैरह देना है। और देखिए पूरा कपड़ा ये धुपा हुआ वैसे रखा हुआ है, बिस्तर वगैरह ऐसे रखी हुई है, क्योंकि जब घर से चली गई हूँ सुबह तो फिर करने वाला कोई नहीं है। देखिए क्या हालत हो रही है घर की। और यहाँ पे सारे चूजे जो बैठा हुआ है, एक तो मरीज ही है। <laughs> ये तो कभी सही होता ही नहीं है सोनू, ये रोज ही बीमार रहता है। तो इसको वापस से सुलाना है, सबसे पहले तो निमुलाइजेशन कराना है और जो भी मेडिसिन वगैरह दी है तो वो देनी है।
और उसके बाद में घर का काम वाम करना है। और इसको ना जाने क्या हुआ, सारा दिन संतरा खाता रहता है। अभी सुबह संतरा खाए थे ना आप? सुबह पाँच बजे उठकर इसने एक संतरा खा लिया, अब ये वापस से दो दो संतरा ले रहा है। संतरा क्यों भाई? अभी नहीं खाना, कल खाना वापस है। ये सुबह एक संतरा खा लिया, अब वापस से संतरा निकाल रहा है। इस संतरे को हटाना पड़ेगा यहाँ से। तो देखिए, किचन में भी इतना ही काम पड़ा है, कुछ भी नहीं करके गई थी, बस सुबह जो काम हुआ था वो ही हुआ था और बर्तन भी नहीं हो पाया था। बर्तन भी यहाँ पे पूरा आधी बर्तन रखी हुई है, देख सकते हैं। अभी सबसे पहले बच्चों का दवाई का करके खाना वगैरह बनाती हूँ। और हमारे यहाँ पे मौसम पूरी तरह से बदल छाई हुई है, धूप बिल्कुल ही नहीं है, कपड़ा वगैरह तो धोने का टाइम ही नहीं मिलेगा, क्योंकि आज डबल बेड को खोलना है, उसके बाद में मेरे स्वेटर वगैरह जो जो निकालनी
फिर मैंने यहाँ पे चढ़ा दिया था मेरे लिए चाय तो मेरे भी कोल्ड हो रहा था, ऊपर से फीवर भी हो रहा था तो इस वजह से मैं भी थोड़ा चाय को है ना तो कुछ अलग तरीके से बनाऊँगी ताकि मुझे भी थोड़ा आ, मतलब रिलीफ मिले, क्योंकि अगर मैं ही सही नहीं रहूँगी तो फिर बच्चे को कौन देखेगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे पहले पानी चढ़ा दिया, बनाऊँगी तो दूध चाय, लेकिन थोड़ा तरीका अलग है। और उस पानी में मैंने डाला है लौंग, काली मिर्ची, अदरक डालकर है ना ढक दिया और चाय पत्ती वगैरह अभी कुछ भी नहीं डाला। और चार मिनट तक ढकने के बाद में जब ये अच्छी तरह से खोल गया, यानी अच्छी तरह से जब ये मतलब पक गया, उसके बाद में मैंने यहाँ पे डाला है एक कप दूध और एक कप ही मैंने यहाँ पे पानी लिया था। उसके बाद में मैंने डाला दो चम्मच जो है चाय पत्ती। जैसे मैंने आपको बताया थोड़ा सा अलग तरीके से बनाऊँगी, यानी कि कड़क सा चाय बनाऊँगी। और ऊपर से मैंने डाला है दो चम्मच चीनी। मैं चीनी है ना एक कप में दो चम्मच ही लेती हूँ और चाय पत्ती भी दो चम्मच ही डालती हूँ। फिर मैंने उसे चार पाँच मिनट तक पका लिया। तो फाइनली जो है मेरा चाय बनकर रेडी हो चुका था। लेकिन आज के टाइम में है ना चाय जो बनाई मैंने थोड़ा ज़्यादा टाइम लेकर बनाई और दिन इतना टाइम नहीं लगाती हूँ। तो फाइनली चाय तैयार है, तो चलिए गर्मा गर्म पी लेती हूँ।
तो दोस्तों, अभी हो रही है रात की टाइम और मैं यहाँ पे बैठी हूँ बिस्तर में। मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो तमाशा देखने वाला है ना, उनको तमाशा देखने में मज़ा आता है। और ऊपर वाले को जो जिनको तकलीफ़ और खुशी देना होता है, वो पहले से बंटवारा कर लेते हैं। जिनके हिस्से में जो आता है, वो इंसान वो जी लेते हैं। मेरे हिस्से में जो भी आया मैं उसे एक्सेप्ट करती हूँ। और ये भी मानती हूँ कि हर पल जो है कोई भी चीज़ मतलब फिक्स नहीं होती। आज अगर गम है तो कल खुशी भी आएगी, समय भी कट जाएगा, दिन भी ढलेगी। बस मेरा बेटा कभी सही ही नहीं रहता, बड़ा वाला जो है ना उसका तबीयत कभी सही नहीं रहता है, वो हमेशा बीमार रहता है। अभी उसी की वजह से मैं इस टाइम जग रही हूँ। देखिए वो वहाँ पे सो रहा है।
और उसकी तबीयत आज ही स्कूल गया था। बस दो ही दिन स्कूल गए आज तीसरे दिन जो है वापस से वो बीमार पड़ गया है। छोटू है, जग रहा है। रात की साढ़े ग्यारह बज रही है, ये बत्ती दिखा रहा है अपना। और ये बच्चों की बची हुई दलिया है। सोनू के तबीयत ख़राब की वजह से मैंने कुछ भी नहीं किया, ना दूध गर्म किया, ना रोटी बनाया, ना चावल। बस ये जो है, बच्चों की दलिया बच गया था, जो ही मैं खा रही थी तो लगता है अब ये खाना चाह रहा है। खाओगे? बैठ के खाया करो ना खाना, गले में फंस जाएगा, बैठो। यही खा रहे थे, मैं सोचा क्यों फेंकूं, दलिया है और फिर मैं ही खा लेती हूँ। सोनू ने आज बिल्कुल ही खाना नहीं खाया। ये जो मेरा दिन चल रहा है ना, ये दिन गुजर जाएगी। आप लोग मेरी आँखों मतलब आँखें देख पा रहे होंगे क्या हालत हुई है। ये जो आँखें है ना, रातों को जग जग कर हुई है, पहला। और दूसरा, इतना रोना आता है, इतना रोना आता है, इतना रोना आता है ना, रो रो कर हुआ है। समझ नहीं आता शिकायत किससे करे, क्योंकि सारे अपने। तो तमाशे देखने वालों, तमाशा देखो, एक औरत का सब्र देखो, एक माँ का इम्तिहान की घड़ी देखो। जब ये दिन कट जाएगी तब भी देखना ये वक्त भी कटेगा। आज जिस आंखों में नमी है ना, आंसू भी सूखेगी। मेरे आंखों में नमी किसी के जाने की वजह से नहीं, मेरी बेटे की वजह से है। जो पल पल हर पल तकलीफ में है, परेशानी में है, तबीयत ठीक ही नहीं हो पा रहा है। रोज मैं नहीं थकी हूँ, कितनी रात जगनी पड़ जाए मैं जगूंगी, क्योंकि मेरे को नाम दिया भगवान ने माँ, मुझे तो जगना ही है। मैं थोड़ी ऐसा कर सकती हूँ कि बच्चे की वजह से मैं रात को नहीं सो पाती हूँ, अब मैं ठीक से खाना नहीं खा पाती हूँ, मैंने दो रात जग लिया, एक रात जग लिया, मुझसे नहीं होगा, मुझे सोना है चैन से, सो चैन से खाना है।
मुझे जगना है। नौ महीने मैंने कोख में रखा। मैंने सिंचाया उसे अपने खून से। और एक माँ को कभी अपनी बच्चे के लिए जगना, अपनी बच्चे के लिए कोई भी काम करना कोई परेशानी नहीं होती। बस भगवान मेरा जो अन्न पानी इस टाइम चल रही है ना, ऐसा बना रहा है कि मेरा थोड़ा बहुत खर्चा चलती रहे जब तक मेरा बच्चा बड़ा ना हो। मैं अपने बच्चे से दुखी नहीं हूँ। बहुत खुश हूँ कि मुझे दो हीरे जैसे बेटा मिला है, जिनके मुख पर है ना सूर्यदेव जैसा चमक है और बहुत ही खूबसूरत है। मैं तो उनके मुँह की तरफ़ देखकर ही जी लूँगी और उनका एक हँसी मेरे चेहरे की सारी तकलीफें दूर कर देता है। उनकी हँसी देखकर मैं हंस लेती हूँ, उनमें जी लेती हूँ। तो एक पति क्या तमाशा देखेगा, उसे क्या पता कि पति, पत्नी क्या होती है, उसे क्या पता बच्चे क्या होता है। उसे तो पले पलाए बेटा मिल गया सत्ताईस साल का, पत्नी मिल गई अपने से ज़्यादा उम्र की, उसे थोड़ी बच्चे की पड़ी है। बच्चे की अगर पड़ी भी तो दूसरे कर लेंगे ना, क्या दिक्कत है। बच्चे होने में कोई जादू टोना थोड़े ना करना पड़ता है, हो जाएँगे। और रही बात न्याय की, औरतों के लिए सारा नियम लागू है, सब कुछ लागू है। तो जो लोग कोर्ट कचहरी में जाते हैं, जिनके साथ ये सब हुआ है ना, तो उनको पता है न्याय क्या मिलती है। चाहे मैं मेरी बता रही हूँ, अपनी जगह पर सच होते हुए भी दो बच्चे छोड़कर, पत्नी को छोड़कर अगला बंदा ने शादी कर लिया, क्या वो कर लिया? कुछ नहीं। दस जनवरी साल भर से घूम रही हूँ, चप्पलें घिस गई कोर्ट की चक्कर काट काट के, जो भी जेब में पैसा था पूरा पैसा खत्म हो गया, लेकिन क्या मिला? अभी तक कुछ ही नहीं मिला, कोई नहीं नहीं मिला, सिर्फ़ चक्कर ही काट रही हूँ, पैसे पे पैसा लगे जा रहा है। और कहने को सब कुछ है, कहने को फ्री फ्री करते रहते हैं, लेकिन जब निकलते हैं ना, हकीकत में ऐसा नहीं होता।
मेरे साथ नहीं ऐसा हुआ है। लेकिन वो कहते हैं ना, माँ उसके अंदर एक जुनून आ जाती है, एक जोश आ जाती है, एक हिम्मत आ जाती है। बच्चे के मुँह की तरफ़ देख के वो हर लड़ाई लड़ सकती है तो मैं लड़ूँगी जब तक मेरे सीने में सांस रहेगी ना। कितना पैसा लगाना पड़े, कुछ भी करनी पड़ेगा ना, लेकिन छोड़ूँगी तो नहीं। नहीं। मेरी बच्चे का हक मैं किसी को नहीं मार के बैठने दूँगी। कानूनी तरीके से जो लीगल तरीका होगा ना, लीगल तरीके से जो मेरी बच्चे का हक है ना, वो मैं लेकर रहूँगी। इसके लिए मुझे किसी की सलाह की ज़रूरत नहीं है, ना ही मुझे किसी को समझाने की ज़रूरत है। मुझे पता है मुझे क्या करना है। मेरी बच्चों पर इस तरह टॉर्चर करके तुम दूर रह के सुखी रहोगे, सुखी तो नहीं रहने दूँगी। मेरा बच्चा मेंटली, फिजिकली, फाइनेंशियली हर तरह से मतलब दुखी हो चुका है। वो बंदा कब से बीमार पड़ा है आज। एक मासूम के दिल के साथ खेलना, उसकी तो अभी माँ है, तुम क्यों उसके साथ खेलते हो? तुम्हें क्या पता माँ क्या चीज़ होती है। कभी माँ की कदर करी होती तो पता होता माँ का प्यार क्या होती है। तुमने तो फेंक दिया ना अपनी औलादों को, तो तुम्हें क्या पता औलाद क्या होती है, गम क्या होती है। तुमने सिर्फ़ सुख ही सुख देखा है और सुख ही सुख तुमको चाहिए। टेंशन मत लो, जो मेरे बच्चे का हक होगा ना, किसी को मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, मैं लेकर रहूँगी, वो भी लीगल तरीके से। और मुझे यकीन है भगवान पर, जो मेरा इम्तिहान ले रहे हैं ना, यकीन है बच्चों का हक कहीं नहीं जाएगा, वो मुझे ज़रूर दिलाएँगे। टाइम लगेगा, लेकिन वो कहते हैं ना, धीरज रखना पड़ेगा। और औरत में तो धीरज की बहुत सारी क्षमताएँ दी है भगवान ने, यकीन है मुझे उन पर, वो मुझे और धीरज ज़रूर देंगे। हार नहीं मानूँगी, हार होगा ही नहीं ना, मानूँगी कैसे? माँ थोड़ी ना हारती है, माँ तो हर तरह से जीत जाती है। हार तो उनका होता है, भगोड़ों की, और जो दर दर की भटकते हैं दूसरे के बेटे को अपना खून की कमाई हुआ जो पैसा है वो पैसा दे देते हैं, खिलाते हैं, पालते हैं, अपने बेटे को इस तरह छोड़ देते हैं। तो हार तो उनका है जो लोग अपने बेटे का सुख नहीं देख पाया, एक नन्ही सी बच्चे का कंधे पे नहीं ले पाया, उनके साथ खेल नहीं पाया।
अब टेंशन मत लो, मुझे किसी की सलाह की ज़रूरत नहीं है। बस ऊपर वाले मेरे बच्चों को सही सलामत रखे ना, मैं सब कुछ कर लूँगी, क्योंकि मैं एक माँ हूँ और माँ कभी हार नहीं मानती। आप सिर्फ संभाल के रहिएगा और मैं जब बार करूँगी ना, लीगल तरीके से करूँगी, जिस पर तुम्हारा बस नहीं चलेगा, तड़पते रह जाओगे, छटपटाते रह जाओगे। इलीगल तरीके कभी नहीं अपनाऊँगी, कभी नहीं। भरोसा खुद पर होना चाहिए। मुझे डराने की कोशिश मत करना, क्योंकि <laughs> मैं अभी फिर से कह रही हूँ, मैं एक माँ हूँ, मुझे डर नहीं लगता।